इनेलो प्रदेशाध्यक्ष चौधरी नफे सिंह राठी ने दावा किया है कि haryana में इनेलो का संगठन पूरी तरह से मजबूत है और लोगों की भावनाओं को समझते हुए उनकी समस्याओं को उठाने का काम कर रहा है। राठी शुक्रवार को jhajjar के इनेलो कार्यालय में इनेलो पिछड़ा वर्ग की बैठक में शामिल होने आए थे। जब उनसे सवाल किया गया कि चुनावी साल है और हर पार्टी चुनाव की तैयारी कर रही है, इनेलो की तैयारी क्या है, तो इस बात का तपाक से जवाब देते हुए राठी ने कहा कि इनेलो का संगठन इतना मजबूत है कि इनेलो का कार्यकर्ता कभी भी बैरिक में नहीं जाता, हमेशा जनता के बीच रहकर उनके अधिकारों की लड़ाई लड़ने का काम करता है।
आज बीसी प्रकोष्ठ की मीटिंग के लिए हमारे राष्ट्र प्रदेश संयोजक आए हैं पवार साहब, और चौदह तारीख को परसों पूरे haryana का बीसी सम्मेलन है सिरसा में, तो पवार साहब उसका निमंत्रण देने के लिए आए हैं। और इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के बीसी सेल के पदाधिकारियों की मीटिंग है, तो उस मीटिंग में ये निमंत्रण देने के लिए आए हैं और पार्टी के संगठन को मजबूत करने के लिए भी विचार विमर्श करने के लिए आए हैं।
चुनावी वर्ष है तो वो जो कांग्रेस पार्टी है जन आक्रोश रैली कर रही है, इनेलो पार्टी की क्या?
इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी तो हमेशा मैदान में रहा है। ये इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की जो फौज है ये कभी barracks में नहीं जाती है, लोगों के बीच में रहते हैं, लोगों की समस्याओं को उजागर करने का काम इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी करती है। अब सब पार्टियां चुनावी वर्ष है, सब पार्टियां सक्रिय हो गई हैं, तो लेकिन इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी तो सदा से ही, चाहे वो सरकार में है या नहीं है, लोगों की आवाज़ उठाती रहती है।
इंडी गठबंधन की लगातार मीटिंगें चल रही है जनाब, उसको किस तरह से देखते हैं, क्या ऑफर मिलेगा तो इनेलो जाएगी क्या इंडी गठबंधन में जनाब?
अभय चौटाला ने कुछ
देखिए, अभी चुनाव डिक्लेयर होगा, उम्मीद है शायद फरवरी में लास्ट में डिक्लेयर हो जाएगा।
अभय।
उससे पहले अनेक तरह के समीकरण बनेंगे और ये चुनावी वर्ष है, इसमें एम पी का भी इलेक्शन इसी साल में है और एम एल ए का इलेक्शन भी इसी साल में है।